Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ अगरबत्ती बनाने के बारे में। जी हाँ, घर बैठे अगरबत्ती कैसे बना सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो को आगे तक देखते रहें। इससे पहले मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि अगरबत्ती बनाने के लिए सामग्री कौन-कौन सी ज़रूरी होती है। मैदा लकड़ी, मैदा लकड़ी एक किलोग्राम, कोयला पाउडर सौ ग्राम, बांस की तीलियाँ आवश्यकता के अनुसार, सुगंध जो उसमें परफ्यूम डालना है वो भी आवश्यकता के अनुसार, वाइटेल स्पिंडल ऑइल आवश्यकता के अनुसार। अब इसको बनाने के लिए क्या विधि है, कैसे इसको बनाएं, तो उसको मैं बताने वाला हूँ। बनाने के लिए आपको मैदा की लकड़ी में कोयला का पाउडर जो है उसको मिला के आटे की तरह लोईनुमा मार लीजिए। इस लेई की लकड़ी के पाटे पर फैला लीजिए। इस पर बांस की तीलियां रगड़ें ताकि तीलियों में लेई चिपक जाए। ऊपर से अतिरिक्त कोयला पाउडर लगाते हैं, जिस सूखने के बाद वाइटेल में सुगंध मिलाकर तीलियों पर छिड़क दिया जाता है। 24 घंटे के लिए एयरटाइट में इसे पैक कर देना चाहिए और अगरबत्ती तैयार हो गई। इसको आप पूजा करने के लिए या कहीं पर भी जलाने के लिए रख सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको भी अगरबत्ती बनाने का तरीका मालूम हो गया होगा और आप भी इसे ज़रूर घर पे ट्राई करेंगे बनाने के लिए। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको अगरबत्ती बनाते वक्त कोई भी दिक्कत आती हो तो इस कमेंट बॉक्स में, वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स में, इसमें हमें सवाल करके पूछना ना भूलें, हम इसका जवाब देंगे। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक और शेयर तुरंत कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।